तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों यूटीवी आधारित जो नर्सिंग भर्ती है उसके बारे में। दोस्तों कुछ दिन पहले यानी कि जनवरी के महीने में बारह बारह या तेरह जनवरी को एक लेटर एनएचएम की तरफ से जारी किया गया था और उसमें कहा गया था कि कोरोना की जो थर्ड वेव जो चल रहा है या आशंकित जो लहर है उसके मद्देनज़र एनएचएम के तहत नर्सिंग स्टाफ और डॉक्टर्स को भर्ती किया जाना है। सत्रह सौ इक्यावन के आसपास जो पोस्टें थी उसमें डॉक्टर्स की और नर्सिंग स्टाफ की, यानी कि जो सरकार ने 332 जो हाई डेफिनेशन क्वालिटी के जो संस्थान चुने थे, अस्पताल चुने थे बेसिकली कोविड के लिए, उनमें ये नर्सिंग स्टाफ और डॉक्टर्स को लिया जाना था। और दोस्तों मैंने पहले ही क्लियर कर दिया था आप लोगों को कि जो नर्सिंग स्टाफ की जो वैकेंसी है वो यहाँ पर एजेंसी के मार्फत से भर्ती किया जाएगा, यानी कि सीएमएचओ का इसमें रोल नहीं रहेगा। वो लोग टेंडर जारी करेंगे और उसके बाद जो एजेंसी है, जो संबंधित जो फर्म है, वो यहाँ पर जो है कार्मिक उपलब्ध करवाएगी। तो यही है दोस्तों इस वीडियो में कि एक और ज़िले ने यहाँ पर इस भर्ती के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन जारी किया है। मैं आप लोगों को तक जानकारी दे रहा हूँ इस, इस बात की। तो दो, दोस्तों देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर कार्यालय मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डूंगरपुर राजस्थान का ये अपडेट है दो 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 हज़ार बाईस प्रेस विज्ञप्ति चिकित्सकों हेतु। देखिए यहाँ पर दोस्तों, श्रीमान मिशन निदेशक एनएचएम और विशेष शासन शासन सचिव के आदेश क्रमांक जो तेरह एक दो हज़ार बाईस को कोविड नाइन्टीन की तृतीय लहर के मद्देनजर राज्य के जिला उपजिला अस्पतालों में स्थापित आईसीयू विभिन्न चयनित H F F high focus facilities में स्थापित एचडीयू के संचालन हेतु डूंगरपुर जिले में चयनित शिक्षकों के सॉरी चिकित्सकों के एन एम एनएचएम की वर्तमान संविदा दर राशि चालीस हज़ार रुपये से देय होगा। यानी कि डॉक्टर्स के बारे में है, ये प्रेस विज्ञप्ति निकाल दी गई है डॉक्टर्स की, और इसका जो चयन है वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर से जिला कलेक्टर महोदय की अध्यक्षता में जो कमेटी होगी उसके द्वारा किया जाएगा। जिनके आवेदन पत्र सादे पेपर पर मय दस्तावेजों की छाया प्रति सहित आमंत्रित किए गए हैं। आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि चार फरवरी शाम छः बजे तक है और इनके जो इंटरव्यू हैं पाँच फरवरी को रखे जाएंगे। यानी कि जो डॉक्टर्स की भर्ती है डूंगरपुर ज़िले में, उसके द्वारा सीएमएचओ ऑफिस के द्वारा ये विज्ञप्ति निकाली गई है। डॉक्टर्स की भर्ती के लिए जो आवेदन है वो चार तारीख यानी कल तक किए जा सकते हैं और अगले दिन यानी कि पाँच तारीख को इसका इंटरव्यू हो जाएगा डॉक्टर्स का। चालीस हज़ार रुपये इसमें वेतनमान दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, नर्सिंग स्टाफ हेतु निविदा सूचना। निविदा का आप लोगों ने सम, समझा होगा दोस्तों, निविदा आपने बहुत पढ़ी होगी, जब हम पढ़ते थे दसवीं बारहवीं में तो टेंडर शब्द आपने पढ़ा होगा, तो वही है ये निविदा यानी कि टेंडर। इसकी सूचना दी जा रही है। कोविड नाइन्टीन महामारी की तृतीय लहर के मद्देनजर जिले के उपजिला, यही चीज़ इसमें कही गई है, नर्सिंग कर्मियों उपलब्ध करवाए जाने हेतु एजेंसी के मार्फत से चयन किया जाना। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने पहले ही कह दिया था जिस दिन तेरह जनवरी को ये लेटर आया था कि ये जो नर्सिंग स्टाफ है ये सीएमएचओ ना भर्ती करके ये लोग टेंडर जारी करेंगे और जो फर्म है, जो एजेंसी है, वो यहाँ पर इसका सिलेक्शन करेगी, ठीक है, जिसमें ये निविदा यहाँ पर आमंत्रित की गई है, यानी कि टेंडर इसके लिए किया गया है। उक्त हेतु बीएससी नर्सिंग जीएनएम डिग्रीधारी को लिया जाएगा। चयनित कार्मिक को वर्तमान एनएचएम की जो देय राशि है, संविदा दर राशि नौ हज़ार पिचासी प्लस एक हज़ार नब्बे, इसका बारह प्रतिशत होगा, दस हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये इसमें दिए जाएंगे नर्सिंग स्टाफ को, ठीक है। उक्त चयनित कार्मिक को इकतीस मार्च 2022 तक के लिए जाना है। एजेंसी द्वारा सरकारी निजी चिकित्सा विभाग में कार्मिक उपलब्ध कराए जाने का अनुभव प्रमाण पत्र इच्छुक एजेंसी निम्न अनुसार सर्विस चार्जर की राशि रूपए में अंकित कर इस कार्यालय में 9 फरवरी 2022 दोपहर एक बजे तक जमा करवाना है। और टेंडर जो खोले जाएंगे 9 फरवरी को ही खोले जाएंगे शाम पाँच सॉरी चार बजे पे। अब देखिए डूंगरपुर ज़िले में पार्टिकुलर्स यानी कि नर्सिंग कर्मी क्वांटिटी कितनी होगी, 16 कार्मिक चाहिए। और यहाँ पर देखिए मासिक जो मानदेय है दस हज़ार एक सौ पचहत्तर, कुल अधिकतम राशि प्रति कार्मिक दस हज़ार नौ सौ निन्या दो सौ निन्यानवे रुपये यहाँ पर दी जाएगी। तो यहाँ पर देखिए एजेंसी द्वारा पैन कार्ड की फोटो कॉपी संलग्न की जाए, स्थानीय एजेंसी को यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। विस्तृत विवरण सीएमएचओ कार्यालय की जो मेल आईडी है उस पर उपलब्ध है। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। अब ये क्या होगा, अब आपको मैं बता देता हूँ, आपको इसमें कुछ नहीं करना है। इसमें क्या होगा, जो एजेंसी है, बहुत सारी एजेंसी होती है, प्लेसमेंट एजेंसी, कोई भी एजेंसी होगी वो इसका टेंडर लेगी। क्या कर लेगी, ठेका लेगी कि भाई हम आपको इस पैसे में आप लोगों को जो है कर्मचारी दे देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर अलग-अलग जो एजेंसी हैं वो अलग-अलग तरीके से इसका फॉर्म भर के सीएमएचओ कार्यालय में जमा कराएंगे। एक टेंडर बॉक्स होगा उसमें, फिर ये लोग कहेंगे कि हाँ भाई आप बताइए, तो फिर ये उनमें से एक का सिलेक्शन करेंगे। फिर वो जो एजेंसी होगी वो हायर करेगी, या उन्होंने पहले कर रखे होंगे हायर की हमारे पास ये नर्सिंग के बंदे हैं, तो वो एजेंसी का ही रोला रह गया इसमें, आप लोगों को कुछ नहीं करना। और दोस्तों डॉक्टर्स को तो ये डायरेक्ट भर्ती कर रहे हैं, सीएमएचओ जो जिला कलेक्टर की कमेटी है, जैसा कोविड को किया था या यूटीबी को कर रहे हैं। लेकिन नर्सिंग स्टाफ के लिए क्या कर रहे हैं, अपना झंझट जो है चिकित्सा विभाग खत्म कर रहा है। एजेंसी जाने, टेंडर दे देंगे एजेंसी को, एजेंसी अपने स्तर से करवाएगी, कैसे भी कार्मिक उपलब्ध कराए, उनको कमाने होंगे पैसे एजेंसी को तो करवाएंगे, अन्यथा नहीं होगा। तो इस तरीके से है, एजेंसी भर्ती कर रही है। अब आप लोगों का सवाल होगा कि साहब हमें इससे क्या फ़ायदा होगा, हम कैसे पता करें। तो दोस्तों एजेंसी देखिए, आपके अस्पताल में जो आपका कोई कार्मिक लगा हो, जानकार लगा हो, उससे पूछ सकते हैं भाई ऐसे ऐसे ये एनएचएम पर पोस्ट ली जानी है तो यहाँ कौन सी एजेंसी के हों, या फिर आप लोग किसी एजेंसी वाले को जानते हों तो उससे आप लोग बातचीत कर सकते हैं, ठीक है। अब इसका फॉर्म वॉर्म तो कोई निकलेगा नहीं, एजेंसी हायर करेगी बंदों को और वो अपने आप उसमें भेज देंगे। इनको तो टेंडर से मतलब था, चिकित्सा विभाग को उन्होंने कर दिया है। ऐसे सभी ज़िले वाले करेंगे और टेंडर के बाद जो एजेंसी जाने और बाकी कोई मतलब नहीं है दोस्तों। हमारा काम था आप लोग जो पहुंचाना और ये 9 फरवरी तक टेंडर मांगे गए हैं, उसके बाद ये जीएनएम नर्सिंग जो स्टाफ है उपलब्ध करवा दिया जाएगा, करवा दिया जाएगा संबंधित एजेंसी के द्वारा। ठीक है, आप समझ में आ गया दोस्तों। ठीक है, यानी कि डूंगरपुर जिले में 16 लोगों को एजेंसी के माध्यम से भर्ती किया जाएगा NHM UTB nursing, sorry NHM nursing staff के लिए। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भी कोई जिलों का अपडेट हमारे पास आएगा तो हम आप तक पहुंचाएंगे। इसके अलावा एक जानकारी और दे दूं दोस्तों, ऐसा हनुमानगढ़ में पहले ही किया जा चुका है। जो लोग धरना दे रहे थे यूटीबी के, उनको एजेंसी के तहत ही भर्ती कर लिया गया वहाँ पर। ठीक है, दो ज़िले यहाँ पर क्लियर। और भी अगर ज़िलों का अपडेट ऐसे में मुझे मिलता रहेगा तो आप तक पहुँचाता रहूँगा जानकारी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत। ये पढ़ना चाहें आप लोग तो टेलीग्राम पर इसको उपलब्ध करवा रहा हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। जय हिंद जय भारत।